नमस्कार, OSI for LIBRARY SCIENCE के इस चैनल पर जुड़ने का आपका मोटिव यह है कि आपको अच्छे मार्क्स से LIBRARY SCIENCE की वैकेंसी को क्लियर करना है। तो उसमें आप लोगों का सहयोग जो है सुमेर सर के द्वारा किया जा रहा है और यहाँ पर आप लोगों को हर एक अच्छी गाइडलाइन दी जा रही है। तो जब भी हम लोग किसी पेपर की तैयारी करते हैं तो एनालाइज जरूर करते हैं कि इस पेपर में पिछली बार क्या हुआ था और आने वाले वक्त में क्या होगा, और साथ में अगर पिछली बार का जो पैटर्न है वही अगर इस बार अगर फॉलो होता है तो कितने क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं उसके बारे में आप लोगों को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। जब आप खासकर ऐसी वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं जहां पे आपके मार्क्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, तो उसी के बारे में आज चर्चा करने वाले हैं। सुमेर सर आपका जो है LIBRARY SCIENCE वाला पोर्शन बहुत अच्छे तरीके से संभाल के रखें और बहुत अच्छी सी जो है क्लासें आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। साथ में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग कुछ जानने वाले हैं World GK के बारे में। काफी स्टूडेंट हैं जिनको पता ही नहीं है कि हमारे जो LIBRARY SCIENCE का जो पेपर होता है, एक होता है फर्स्ट पेपर और एक सेकंड पेपर होता है राजस्थान लाइब्रेरियन का, ठीक है। खासकर आप सुन लीजिएगा, फर्स्ट पेपर जो होता है वो आता है जनरल का पेपर, जिसमें Rajasthan GK, world GK, India GK और कुछ जो है अदर सब्जेक्ट के भी वहां पर पोर्शन होता है, जैसे राजस्थान करंट अफेयर्स वगैरह ये सारे। सेकंड आता है LIBRARY SCIENCE का, जिसमें सारी की सारी यूनिट्स वहां पर दी जाती हैं। तो ये दोनों अलग-अलग पेपर होते हैं, दोनों का अलग-अलग शिफ्टिंग होता है। तो आपका जो पिछला पेपर हुआ था 2022 का LIBRARY SCIENCE का, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसमें हम लोग आज बताने वाले हैं कि World GK कौन कौन से क्वेश्चन आए और हम लोग क्या तैयारी करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ जाइएगा, ऑनलाइन स्कूल इंडिया नाम का हमारा OSI for LIBRARY SCIENCE जो है हमारा एक चैनल है, टेलीग्राम चैनल है, तो वहां पर जाइएगा। उसमें जुड़ने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है और वहां पर एक लिंक दिया गया है और आप डायरेक्टली टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले मैं आपको बता देता हूं, ये जो पेपर हुआ था वो 2022 का पेपर है, जैसे आपको दिख रहा है लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड 2022 का, और कब हुआ था वो डेट भी आप लोगों को शो कर, की जा रही है, ठीक है। यहाँ पर जो डेट है वो है 11/9/2022, मॉर्निंग शिफ्ट, जैसे मैंने बोला था फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों होते हैं। तो 11/9/2022 को ये पेपर हुआ था मॉर्निंग के टाइम में। वहां पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए थे, जिसमें World GK के 12 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और अब हम लोग ये बोल रहे हैं आप लोगों को कि 7 से 10 क्वेश्चन हर एक एग्जाम में पूछा जाता है अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा, है ना। कितने भी आप पेपर उठा के देखेंगे, काफी ऐसे पेपर होते हैं जहां पे 5, किसी में 10, इस तरह से जो है क्राइटेरिया बनाकर रखते हैं। तो LIBRARY SCIENCE का क्राइटेरिया यही है कि 9 से 10 या 8 से 10 क्वेश्चन बनाकर देगा देगा। लेकिन इस वाले पेपर में जो है आपको 12 क्वेश्चन देखने को मिले हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन बना है वो ये है, which capital city is not located on the banks of river Danube, यानी कि डैन्यूब नदी के किनारे ऐसा कौन सी राजधानी है, किसी देश की राजधानी है जो नहीं बसी हुई है, ठीक है। तो अब यहां पर आ, देखो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों के सामने हमेशा रहते हैं, क्योंकि हम लोगों को इनके बारे में पढ़ा हुआ है, जैसे Vienna, Budapest, Belgrade and Rome, इनके बारे में हम लोग हमेशा पढ़ते हैं, लेकिन हम लोग ये नहीं जानते कौन सी नदी कहाँ गुजरती है। हम लोग सिर्फ राजस्थान जीके पे फोकस करते हैं या किसी और जैसे इंडिया जी के कुछ क्वेश्चन के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन ये जो क्वेश्चन आते हैं वो आपके रिलेट करते हैं कभी ना कभी आपने जब पढ़ा होगा दसवीं में। तो यहाँ पर आता है कि कौन सी, कौन सा राजधानी शहर डैन्यूब नदी के तट पर नहीं है। वियना ऑस्ट्रेलिया है, बुडापेस्ट हंगरी आता है, बेलग्रेड आता है सर्बिया, ठीक है, याद रखना। वियना कहाँ है, जैसे मैंने आपको बोला है, ठीक है, वियना कहाँ है, वियना है आपके ऑस्ट्रिया में, ठीक है, ऑस्ट्रिया, ठीक है। बुडापेस्ट कहाँ है, हंगरी में, और बेलग्रेड कहाँ है, सर्बिया, ठीक है, ये दो हो गए। अब रोम आता है इटली, ठीक है, और इस वाले पेपर में इटली से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो अब यहाँ पर देखो कभी-कभी ये पूछा जा सकता है किस देश से होकर गुजर रही है, कौन सी नदी किस देश से होकर गुजर रही है, तो ये भी ध्यान रखना है। तो यहाँ पर बता देते हैं कि डेन्यूब जो नदी है वो करीबन चार मुख्य राजधानियों से होकर गुजरती हैं, जिसमें तीन राजधानियां कौन-कौन सी हैं, एक वियना है ऑस्ट्रेलिया की, हंगरी है बुडापेस्ट की, बेलग्रेड जो है आ, सर्बिया की। लेकिन एक जगह आती है इटली, ठीक है, इटली की है रोम, वहां से ये होकर गुजरती नहीं है डेन्यूब नदी। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी रोम। लेकिन कौन कौन सी चार जगह हैं, तो ऑस्ट्रिया, हंगरी और सर्बिया तो आपके सामने आ चुके हैं। चौथी कौन सी है उसके बारे में आपको बता देता हूं, वो है ब्रातिस्लावा। कौन सी है? ब्रातिस्लावा। ये कहां पर है? ये है स्लोवाकिया, स्लोवाकिया, ठीक है, ये देश है स्लोवाकिया, वहां से। और भी हम लोग इंटरेस्टिंग चीजें पढ़ते रहेंगे, लेकिन पढ़ेंगे कहां पर हम लोग आ, ये जो है एक हमारा एप्लीकेशन है और जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन दे रखा है, वहां पर आपको सारी की सारी क्लासेस देखने को मिल जाएगी। और उसके अलावा इंपॉर्टेंट जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं इसके रिलेटेड वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे। आज से ही उस एप्लीकेशन पे जुड़ जाएगा, ठीक है, ताकि आप लोग कहीं कुछ चीजें मिस ना कर दो। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है वो पहला नंबर क्वेश्चन था, है ना। अगर आप सर्च करेंगे R S M S S B के डाउनलोड पेज पे तो ये पेपर आपको मिल जाएगा, ठीक है। और इस पेपर में आप लोग को यही क्वेश्चन सीरीज मिलेगी, ठीक है। चलिए, जिन जिन लोगों ने पिछली बार पेपर दिया था और वो बैड लक की वजह से या हार्ड लक की वजह से वो नहीं हो पाए क्लियर, तो उनको पता होगा कि ये क्वेश्चन आए थे, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट आता है 62 नंबर का क्वेश्चन आता है, which one of the following volcano is not located at Mediterranean sea, ठीक है। इसमें कौन सा ज्वालामुखी है जो भूमध्य सागर में स्थित नहीं है? अब यहां पर आता भूमध्य सागर, इसके बारे में हमने बहुत सारी चीजें पढ़ी हुई हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर क्या ज्वालामुखी के बारे में पूछा है, तो अब देखिए कुछ ज्वालामुखी आपके आपको पता होगा कि कौन कौन सी कहां पर है, लेकिन यहां पर राइट आंसर निकालना। देखिए स्ट्रोम्बोली, तो स्ट्रोम्बोली है, है ना, ये राइट आंसर तो नहीं है। स्ट्रोम्बोली क्या है? स्ट्रोम्बोली एक ज्वालामुखी है जिसको भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। अब क्यों कहा जाता है हम लोग क्लास में जरूर पढ़ेंगे, लेकिन ये है कहां? ये है इटली के एक महाद्वीप पर, राइट, ठीक है। विसुवियस के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन ये भी कहाँ है? इटली में है। नेक्स्ट आता है एटना, इसके बारे में तो जरूर जानते होंगे, ठीक है, ये भी इटली में है। तो इटली कहाँ है? इटली है भूमध्य सागर के पास, राइट। अब बता बचता है कोह ए सुल्तान। देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है ना, काफी बार जो आपका 2022 का पेपर हो ना, काफी स्टूडेंट ने इसको वापस अधीनस्थ बोर्ड को भेजा था कि आपने इसका आंसर गलत किया है। उन्होंने क्या किया, स्ट्रॉम्बोली को राइट आंसर किया था, ठीक है, लेकिन काफी लोगों ने जो है यहां पर कोह सुल्तान लिखा था। कारण क्या है, ये है कहां पर? पाकिस्तान में। पाकिस्तान की एक जगह है बलूचिस्तान, सुना तो होगा बलूचिस्तान, राइट। तो बलूचिस्तान, बलूचिस्तान में है कोह ए सुल्तान, पाकिस्तान में, ठीक है। तो पाकिस्तान तो भूमध्य सागर में है ही नहीं, तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? भूमध्य सागर में कौन सा स्थित नहीं है? कोह ए सुल्तान नहीं है। चलिए नेक्स्ट कौन सा आ जाता है? अब आता है 63 नंबर पे, ये भी देखो 63 नंबर पे क्वेश्चन था, between which two oceans is the Strait of Denmark located. यहां पे आती है कि डेनमार्क जल संधि किन दो महासागरों के मध्य स्थित है। तो संधियों के बारे में भी पढ़ना जरूरी है, बहुत सारी संधियां हैं उसके बारे में पढ़ना है। तो यहां पर ऑप्शन आपके सामने है। अब आपको पता होगा कि डेनमार्क है कहां, तो आपको यह भी पता होगा कि कहां महासागर आते हैं। देखिएगा जो डेनमार्क की लोकेशन है, ठीक है, वो आप लोग बिल्कुल सही जानते हैं कि आर्कटिक के आसपास आता है, लेकिन आर्कटिक के जस्ट ऊपर की तरफ आता है तो वहां पर आता है आर्कटिक और अंटार्कटिक। लेकिन वहां पर एक ऑप्शन ये भी दे सकता है, आर्कटिक तो है ही, ठीक है, उसके अलावा अगर वहां पर उत्तरी क्या दे दे, अंटार्कटिका दे दे, ठीक है, तो वो भी राइट आंसर होगा, यानी कि उत्तरी अंटार्कटिका और आर्कटिक के बीच में ही यह डेनमार्क है जो स्थित है, ठीक है। चलिए, तो डेनमार्क की जल संधि इन दोनों के बीच में होती है, ठीक है, राइट। नेक्स्ट, अब ये थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा। देखिए एक तरफ तो आती है संधि, ठीक है, दूसरी तरफ आती है लिस्ट, ठीक है, किस साल में हुआ था, list first and list second आता है, ठीक है। तो इसको देखो करने का बहुत आसान तरीका, आप लोग खुद समझदार हैं कि अगर इसमें एक दो का भी अगर आपको ऑप्शन पता चल जाता है तो आराम से आंसर हो जाता है। अधीनस्थ बोर्ड के कितने भी आपने पेपर देखे होंगे वहां पर कभी भी ये कंफ्यूज नहीं करता है, ठीक है, ये बराबर वही ऑप्शन देता है ताकि आप लोगों को आराम से यहाँ पर राइट हो जाए। देखिए हमने बहुत बार वर्साई की संधि तो पढ़ी होगी, राइट, वर्साई की संधि पढ़ी होगी, उसके अलावा पेरिस की संधि पढ़ी होगी, लेकिन जो ये दोनों हैं, दोनों काफी कुछ लोगों ने नहीं पढ़ा है क्योंकि इतना गहरी जो है कोई भी नहीं पढ़ता, ठीक है। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा, देखो वर्साई की संधि अगर आपने पढ़ी होगी तो वर्साई की संधि का जो ईयर होता है वो होता 1919, ठीक है, 1919। तो यहां पर कौन सा 1990 का ऑप्शन आता है, तो देखिए ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सेकंड वाला। तो यहीं से आपका राइट हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। तो 1919 के वक्त में क्या हुई थी, वर्साई की संधि। अगर वर्साई की संधि याद नहीं है तो पेरिस की संधि तो जरूर याद होगी, ट्रीटी ऑफ पेरिस, ठीक है, 1783 में हुई थी, 1783 में, यानी कि ये होगा ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। अब यहाँ पर सेकंड का ऑप्शन नंबर 4 यहीं पर और यहाँ पर भी है, ठीक है, तो ये कंफ्यूज हो सकता है। तो एक दो क्वेश्चन तो पॉइंट को याद रखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन हो जाते हैं। उसके अलावा यहां पर ट्रायोन की संधि, ट्रायोन की संधि होती है जस्ट वर्साय के संधि के बाद, यानी कि 1920 के टाइम में। अब यहां पे आता है आ, लोकानो की संधि, ठीक है, लोकानो की संधि चली जाती है 1925 के, 1925 के टाइम में। तो इस तरह का ये जो है आपका सिनेरियो बन जाता है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, तो लाल लकड़ी और ताड़ के पेड़ किस प्रकार के जंगल में पाए जाते हैं? Red wood and palm trees are found in which type of forest, ठीक है, वो आपके सामने इस तरह के क्वेश्चन पकड़ा देता है। कभी देखो ये जितने भी आप 12 क्वेश्चन देखेंगे अलग अलग टाइप के बनाकर दिए हैं आप लोगों को, ताकि आप लोगों को करीबन 12 से 15 टॉपिक पढ़ सको, ठीक है, इस हिसाब से उन्होंने दिए हैं। लेकिन ये सारे जो टॉपिक है बहुत छोटे हैं, इसमें दिक्कत लेने की बात ही नहीं है, ठीक है। अधीनस्थ बोर्ड के हम लोग जो हैं उस हिसाब से ही हम पढ़ने वाले हैं, जैसे अधीनस्थ बोर्ड ने पिछली बार क्या पेपर दिया था 2018 में, आ, आ, पिछली बार जो है 2022 में हुआ था, उससे पिछली बार 2018 में हुआ था, उसका पैटर्न अलग था, 2022 का पैटर्न अलग है, ठीक है। जो 2022 का पैटर्न रहने वाला है, जो नॉर्मल जो हुआ था आपकी वैकेंसी का, उसके बाद में 2023 का सेम पैटर्न रहने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं, तो उसी के हिसाब से हम पढ़ने वाले हैं। तो लाल लकड़ी और ताड़ के पेड़ किस प्रकार के जंगल में पाए जाते हैं? टैगा वन, टुंड्रा वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन या उष्णकटिबंधीय अर्ध पर्णपाती। तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट में आते हैं, यानी कि ये जो लाल लकड़ी है, ताड़ के पेड़ के बारे में तो बहुत सुना होगा, ठीक है। ताड़ के पेड़ क्या होते हैं? सदाबहार होते हैं। और सदाबहार कहाँ होता है? एवरग्रीन कहाँ होता है? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन में, ठीक है। ये हमेशा बहुत ज्यादा सदाबहार होते हैं। तो ये होते कहाँ हैं? तो ध्यान रखना, एक तो अफ्रीका और ये एशिया, ठीक है, ऐसे भी एक दो जगह और हैं, लेकिन खासकर अफ्रीका और एशिया में ये पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अगला क्या बन जाता है कि which of the following pair is incorrect. यहां पर इनमें से कौन सा जोड़ा है जो गलत है, ठीक है। निम्नलिखित में से जोड़ा देखो, पंपास है, है ना, स्टेपीज हैं, वेल्ड हैं, पेयरी हैं। तो ये कुछ घास के जगह या कुछ ऐसी स्पेशल जगह हैं, जगह है, उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है ऐसे स्थान के बारे में जिसके बारे में आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, ठीक है। देखिए पंपास के बारे में आपने बहुत बार इसके बारे में स्टडी की होगी, पढ़ी होगी। तो पंपास है कहाँ, ठीक है। सबसे पहला ऑप्शन देखिए, अब दिनेश बोर्ड के जो क्वेश्चन की सीरीज भी देखेंगे तो फर्स्ट और सेकंड में ही कहीं कहीं गलतियां मिल जाती हैं। देखो पंपास जो है यहाँ पर क्या है, जोड़ा गलत है ना, तो गलत आता है पंपास, क्योंकि पंपास न्यूजीलैंड में है ही नहीं, ठीक है, पंपास कहाँ है? वो है दक्षिणी, यानी कि साउथ अमेरिका में, South America, right. South America में कहा, अगर जगह पूछ ली जाए आ, तो अर्जेंटीना आपने जगह सुनी होगी, अर्जेंटीना, ठीक है, फुटबॉल क्लब भी है, ठीक है, तो वहां पर यह पंपास पाया जाता। बाकी की स्टेपीज आती है रशिया में, सही है, वेल्ड आती है दक्षिणी अफ्रीका में और पेरी आती है यूएसए में। तो अगर यहां पर ऑप्शन साउथ अफ्रीका अमेरिका दे दे या अर्जेंटीना दे दे, दोनों ही राइट है, ठीक है, गलत नहीं है दोनों, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन थर्मोस्फीयर के बारे में सही नहीं है? Which of the following statement is not true about thermosphere? Thermosphere के लिए अब देखो, उसके लिए आपको वायुमंडल पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, वायुमंडल की सारी परतें पढ़नी पड़ेगी, तब जाकर इसके बारे में क्लियर होगा। चलिए, थर्मोस्फीयर के बारे में आप लोग इतना जानते होंगे ना कि ये आयन मंडल में आता है, तो आयन मंडल के हिसाब से सोचिएगा, ठीक है। सारे ऑप्शन पढ़ लेते हैं एक बार। थर्मोस्फीयर मेसोस्फीयर के नीचे स्थित है। दूसरा आता है इस परत में तापमान में वृद्धि गैस अणुओं द्वारा सूर्य के एक्सरे और यूवी किरणों के अवशोषण के कारण होती है, ठीक है। राजस्थान में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनसे मैं काफी मिला हूं और उनमें काफी ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो ये सोचते हैं कि जो बड़ा ऑप्शन होगा ना वो गलत होता है, यानी कि वही आपका राइट आंसर होता है। यानी कि जैसे मान लीजिए इसमें अगर राइट आंसर करना होगा तो तुक्का मारना होगा तो ऑप्शन नंबर बी पे मारेंगे क्योंकि बड़ा है, लेकिन ऐसा नहीं होता, ठीक है। यहां पर कौन सा सही नहीं है उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो देखिएगा, इसे आयन मंडल के नाम से भी जाना जाता है, ये लंबी दूरी के संचार में मदद करता है। तो अब यहां पर ऑप्शन खींचते हैं, ठीक है, मैंने क्या बोला, थर्मोस्फीयर को क्या बोला जाता है, आयन मंडल बोला जाता है। तो ये ऑप्शन तो राइट हो गया, आयन मंडल है। तो आयन मंडल है और उसके साथ में हमने काफी बार पढ़ा होगा कि जो ये आयन मंडल होता है ये क्या करता है, जो हमारे संचार के माध्यम को क्लियर करना, यानी कि रेडियो तरंगे वहां पर होती है, ये तो हमने पढ़ा होगा। तो रेडियो तरंगे के लिए ये संचार में मदद करता है। अब आता है थर्मोस्फीयर होता कहां, यहां पे दो ऑप्शन है। थर्मोस्फीयर मेसोस्फीयर के नीचे स्थित होता है, जब आप उसको पढ़ेंगे ना, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, ठीक है, आयन मंडल, इस तरह से कि जो मेसोस्फीयर है थर्मोस्फीयर के नीचे स्थित है या थर्मोस्फीयर मेसोस्फीयर के नीचे है, तो देख लीजिएगा जो परतें होती हैं तो उसमें थर्मोस्फीयर जो है वो क्या होता है पता है, वो मेसोस्फीयर के ऊपर की तरफ होती है, ठीक है। तो याद रखना, तो ये ऑप्शन हो जाता है गलत और अपना हो जाता है ये राइट। इसके साथ में इस परत में तापमान में वृद्धि गैस अणुओं द्वारा सूर्य के एक्सरे और यूवी विकिरण के अवशोषण का कारण भी बनती है। ये आयन मंडल की खासियत होती है। और ऐसे भी हम लोग बहुत सारे जो हैं ये अलग-अलग तरह के जितने भी मंडल्स हैं, ठीक है, जितने भी हम लोग लेयर्स हैं उसके बारे में पढ़ने वाले हैं क्लास में। अभी से जुड़ जाएगा, एप्लीकेशन है, है ना, ओसेफ, सॉरी ऑनलाइन स्कूल इंडिया नाम की एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पर, ठीक है, वहां पर आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आपको मैं एक नंबर दूंगा लास्ट में, ताकि वहां से आप डिस्कस कर सकते हो और, और कुछ भी इंफॉर्मेशन लेनी है वो भी ले सकते हो। ये सेवेंटी फर्स्ट क्वेश्चन था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, मकर रेखा गुजरती नहीं है इनमें से कहां पर? अब यहां पर आपको लोगों को लगेगा ये भी पढ़ना पड़ेगा, लेकिन इतने हार्ड नहीं है ये सारे। Tropic of Capricorn does not pass through, इसमें से कहां नहीं गुजरता है? तो यहां पर ऑप्शन क्या है? यहां पर ऑप्शन है चिली, अर्जेंटीना, पराग्वे, है ना। ऑप्शन नंबर ए है Uganda, Kenya, Somalia, Brazil, Botswana, दक्षिणी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, फिजी या टोगा से। तो अब आपको यहां पर थोड़ा सा ध्यान रखना है कि मकर रेखा कहां कहां गुजरती है, राइट। इसके बारे में आपको थोड़ा सा जानकारी रखनी होगी। तो वहां कहां कहां गुजरती है मकर रेखा, उसके बारे में बता देता हूं, ठीक है। आ, देखो मकर रेखा का जो लाइन फेस है, जैसे आप पृथ्वी है, पृथ्वी में मकर रेखा जो गुजरती है वो गुजरती है दक्षिणी अमेरिका, यानी कि दक्षिणी अमेरिका के जो जो दोस्त जो देश आएंगे वो आ जाएंगे, जैसे अर्जेंटीना होता है, ठीक है, सबको पता है, ठीक है, ब्राजील होता है, तो ये ऑप्शन कट गया, ठीक है। और क्या क्या होता है दक्षिणी अमेरिका के बाद में क्या आता है, अफ्रीका, ठीक है, इसमें अफ्रीका का कहां कहां ऑप्शन है, अफ्रीका का कहीं ऑप्शन था ना, ये रहा, ठीक है, तो ये ए ऑप्शन कट गया, सी का ऑप्शन कट गया, इस तरह से याद रखना पड़ेगा। अब आता ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, अब यहां पर ऑस्ट्रेलिया भी कहीं ऑप्शन है क्या, ये रहा। देखो अधीनस्थ बोर्ड आपको बहुत इजी वे देता है क्वेश्चन को करेक्ट करने के लिए। तो देखिएगा यहां पर कुछ चीजें हमें पता थी और हमने कर ली। देखिए सबसे पहले मैंने क्या बोला था कि अधीनस्थ बोर्ड कहीं ना कहीं क्वेश्चन को जोड़े रखता है, ठीक है। जैसे जैसे हमने अर्जेंटीना के बारे में पढ़ा था स्टार्टिंग में, आ, करीबन दूसरे तीसरे क्वेश्चन के अंदर कि पंपास कहां पर है, ठीक है, दक्षिणी अमेरिका तो हमने पढ़ लिया अर्जेंटीना में, और पराग्वे और अर्जेंटीना के बारे में थोड़ा सा पता होगा। उसके अलावा ब्राजील के बारे में आपको पता है, ठीक है। तो यहां पर आता बोत्सवाना और दक्षिणी अफ्रीका, यहां से होकर गुजरती है। उसके अलावा यहां पर ऑस्ट्रेलिया हो जाता है। तो बचा क्या है, option number B, Uganda, Kenya और सोमालिया, यहां पे नहीं गुजरता, ठीक है। तो यहां पर ऑप्शन क्या हो जाता है, 72। Next, which of the following Roman worshipped god goddess, uh, sorry goddesses is not correct? निम्नलिखित में से कौन सा रोमन पूज्य देवता और देवी सही नहीं है? अब देखिएगा ऐसे क्वेश्चन, कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिसको आ, कोई भी सही नहीं कर सकता जब तक उसकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं होती है, क्योंकि इसके बारे में कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन आपके पास तो जरूर होगी। देखिए अगर रोमन की बात करें ऐसे तो आपको हर एक देश की पढ़नी पड़ जाएगी, कहीं रोमन है कहीं दूसरी जगह पे, ठीक है, लेकिन फिर भी हम लोग देखते हैं। बृहस्पति ने फसलों के लिए वर्षा भेजी थी, ये राइट हो जाता है बृहस्पति के लिए। मंगल ने युद्ध के लिए मदद की थी, ठीक है, ये बिल्कुल बिल्कुल सही है, ठीक है। अब यहां पर आता है जूनो ने उनकी महिलाओं की रक्षा की थी, ये भी सही है। लेकिन नेपच्यून उनके संदेश ले गया था, ये गलत है, क्योंकि नेपच्यून कौन है? नेपच्यून है मीठे पानी का राजा, ठीक है, मीठे पानी का राजा या समुद्री राजा भी बोल सकते हैं, समुद्री राजा भी बोल सकते हैं। तो यहां पर जो है नेपच्यून इसके हिसाब से आ जाता है, तो ऑप्शन नंबर यहां पर सी है 73 का, राइट। नेक्स्ट।
चलो अब यहां पर विक्टोरिया के बारे में आपने बहुत बार सुना होगा। Victoria waterfall is related with which river? Victoria जो जलप्रपात है किस नदी पे जुड़े हैं? तो ये जलप्रपात के बारे में आपको जरूर पढ़ना होगा, ठीक है। अमेजन, नील, जायरे और जैम्बेजी। यहां पर जो है काफी स्टूडेंट ने अमेजन पे ही क्लिक किया होगा, लेकिन ध्यान रखिएगा ये आता ऑप्शन नंबर डी जम्बेजी, ठीक है, जम्बेजी याद रखना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता। तो अब विक्टोरिया जलप्रपात है कहां, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। तो ये जो जम्बेजी है, जम्बेजी जो नदी है वो अफ्रीका में बहती है, कहां? अफ्रीका, राइट। तो इसको थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा, राइट। नेक्स्ट अगला आता है the boundary between France and Germany is called. तो फ्रांस और जर्मनी के मध्य की सीमा क्या कहलाती है? हमने भारत पाकिस्तान के बारे में पढ़ा, भारत नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, इनके बारे में तो जानते हैं, लेकिन यहां पर आता है, आज आ गया क्वेश्चन, फ्रांस और जर्मनी के मध्य सीमा क्या कहलाती है? हेडनबर्ग रेखा, मैगिनोट रेखा, डूरंड रेखा। देखिए डूरंड कट जाएगा, इसमें हमने बहुत बार पढ़ा है। मैन रहीम रेखा। तो यहां पर बाकी के जो है तीन ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। तो यहां पर ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी मैगिनोट रेखा, right, option number B Maginot Rekha France और जर्मनी के बीच की एक सीमा रेखा ये क्लियर करती है। इसको भी हम लोग जो है क्लास में जरूर पढ़ेंगे बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत अवस्थित सही सुमेलित नहीं है? Which one of the following mountain location is not correctly match? यानी कि इनमें से कौन सा जो पर्वत है वो सही लोकेशन पे नहीं है। तो यहां पर देखिए ऑप्शन देख रहे हैं, एटलस, जो एटलस है काफी बार आपने पढ़ा होगा इसके बारे में, जो एटलस है वो कहां पर है? अफ्रीका में है ना, उत्तरी अफ्रीका में है। दूसरी बात है एंडीज पर्वत, ये तो बहुत बार हम लोगों ने इसके बारे में सुना है, पढ़ा है, तो ये कहाँ है? ये अमेरिका में, बिल्कुल राइट है। रॉकीज, ठीक है, इसके ऊपर मूवीज भी बनी हुई है, तो रॉकीज पर्वत कहाँ है? उत्तरी अमेरिका में। अब लास्ट बचा है option number D, great dividing range, यानी कि ये डिवाइडिंग से ऑप्शन से आपको पता चल जाता है कि ये क्या करते हैं, दो भागों को अलग अलग बांटा करती हैं। तो ये पे यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे अंटार्कटिका नहीं आएगा, यहाँ पे होगा ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। इनके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे बहुत अच्छी तरीके से, जो कहाँ पढ़ेंगे, ऑनलाइन स्कूल एप्लीकेशन है ऑनलाइन स्कूल इंडिया, वहां पर। ओके, चलिए तो अब आगे चर्चा करते हैं। यहां पर यह है कि eight nine four nine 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 two three six one, ये जो है आपके सामने नंबर दिए गए हैं, इसमें आप लोग कुछ भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। जैसे हमने ये जो बारह क्वेश्चन है हमने अच्छे से इसको स्टडी किया है, पढ़ा है, उसको देखा है, तो इस तरह के क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। तो आप इस नंबर पे कॉल करके ये पूछ सकते हैं कि लाइब्रेरी साइंस में और कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, किस तरह से आप लोगों के जो है सब्जेक्ट क्लियर किया कराए जाएंगे, और क्या क्या आपके जो भी डाउट हैं वो आप इस नंबर पे आप बात करके पूछ सकते हो। और कोर्स किस तरह से होगा, है ना, किस तरह से कितने टाइम में ये कोर्स कवर हो सकता है, ये सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो ये जो नंबर है वो ध्यान रखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात, पांच सौ सड़सठ पोस्ट, ठीक है, आप लोगों को पता है कि ये आने वाली हैं। तो अब आपको क्या है कि इन पाँच सौ सड़सठ में अच्छी खासी फाइट भी तो होने वाली है, लेकिन ये उम्मीद करके जरूर चलिएगा कि आपने जितना जल्दी स्टडी इसको करना स्टार्ट कर दिया, जितना जल्दी आपने LIBRARY SCIENCE को या दूसरे सब्जेक्ट को देना स्टार्ट कर दिया है, तब ये जो है सीटें आपके हिसाब से आपको कवर हो जाएगी। देखिए, ऑनलाइन स्कूल इंडिया जो ये प्लेटफॉर्म है OSI FOR LIBRARY SCIENCE, यहाँ पर आप लोगों को यही कराया जा रहा है कि यहाँ जो पाँच सौ सड़सठ पोस्ट में है ये आपको सीटें तो मिल जाएगी, लेकिन आपको अच्छे मार्क्स लाकर आपको क्या करना है, आपको रैंक कवर करनी है ताकि आपकी जो पसंदीदा है जगह है वो आपको मिल सके या होम टाउन में आपको जो है अपनी जो है जॉब मिल सके। ठीक है, चलिए तो ऐसे ही हम लोग जो है आपके साथ बने रहेंगे। ऑनलाइन स्कूल इंडिया यानी कि OSI FOR LIBRARY SCIENCE आपके साथ हमेशा बना रहेगा। इसमें जो है सुमेर सर आपको हर टाइम जो है मार्गदर्शन देते रहेंगे। तो हमारा मार्गदर्शन रहेगा, हमारी और आपकी साथ में मेहनत रहेगी, तब जाकर क्या होगी, सफलता मिलेगी। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम लोग करते रहेंगे, साथ में बढ़ते रहेंगे। उसके अलावा KVS, NVS, DSSB, Rajasthan second grade, third grade, NET और सेट, इनके सारे के सारे जो हैं क्लासेस आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। लेकिन उस नंबर पे जो आपको नंबर दिए गए उस पर कॉल जरूर कीजिएगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दिए गए हैं। और एप्लीकेशन का ध्यान रखना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एप्लीकेशन का लिंक दिया गया है, टेलीग्राम का भी लिंक आपके पास मौजूद है, वहां पर भी जुड़ जाइए। सारी इंफॉर्मेशन टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी। बहुत जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहती है या किसी भी तरह की जो, अ, जो भी डाउट्स होते हैं, जो क्वेश्चंस होते हैं या न्यूज़ होती है, वो टेलीग्राम पर मिल जाती हैं। ठीक है, तो आप लोग जरूर जुड़िएगा। तो ऑनलाइन स्कूल इंडिया पे अगर आप नए आए हैं, OSI FOR LIBRARY SCIENCE channel पर नए आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और कमेंट करके जरूर बताना कि हम लोगों को क्या नया करना चाहिए, है ना, और आप लोगों को और क्या-क्या नया इस चैनल पर चाहिए, तो ये कमेंट जरूर करना, क्योंकि कुछ ना कुछ नयापन तो होना चाहिए। जैसा आप चाहेंगे वैसे ही हम लोग बदलते रहेंगे। ठीक है, नयापन रहना चाहिए। तो लाइक करना जरूर, लाइक जरूर करना एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आप लोगों को अगले इस तरह के कोई सेशन में, तब तक आप हंसते रहिए, खुश रहिए और हमारे साथ पढ़ते रहिए। Thank you very much.